नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel dear Guruji पर। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है, अभी बहुत सारे लोग कमेंट करके बार बार पूछ रहे थे CET के बारे में, यानी कि common eligibility test, इसके बारे में काफ़ी लोग पूछ रहे हैं। तो आज मैं यहाँ पर ऑफिशियल पूरी अपडेट बताऊँगा, बेसिकली है क्या, क्या चीज़ होता है, और आप लोग इसको खुद जा करके इसको अपडेट जो है देख सकते हैं वेबसाइट पर। तो ये P I B dot G O V dot in, इस वेबसाइट पर आप लोग जा करके जितनी भी आपकी जो प्रेस रिलीज होती है गवर्नमेंट की तरफ से, आप लोग सारा यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको पूरी डिटेल में समझाने वाला हूँ ये बेसिकली है क्या, इसमें क्या क्या चेंजेस आएंगे, क्या क्या आपको बेनिफिट मिलने वाले हैं CET के, ठीक है। जितने भी लोग यहाँ पर गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं, जितने भी लोग, चाहे एसएससी हो गया, बैंक हो गया, रेलवे का हो गया, जितने लोग तैयारी करते हैं, इस वीडियो को ज़रूर अंत तक देखें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर, टेलीग्राम पर शेयर करें, जिससे उनको भी इस बारे में जानकारी हो सके, क्योंकि यहाँ पर उन सब के लिए बहुत सारा जो है, बहुत सारी चीज़ जो है देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं पीबी के बारे में, देखिए यहाँ पर अगर हम बात करते हैं common eligibility test के बारे में, तो यहाँ पर ये जो है अभी 19 अगस्त को ये पोस्ट आई है और यहाँ पर आप लोग पढ़ सकते हैं, ये जो the union cabinet chaired by prime minister Narendra Modi today approve the proposal to set up the national recruitment agency, यानी कि N R A. N R A क्या है? एन आर ए आपकी एक नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी है, जो अब आपका ये जो एग्जामिनेशन है CET का, common eligibility test का, ये एग्जामिनेशन जो है कंडक्ट करवाने वाली है। अब CET बेसिकली है क्या? CET यहाँ पर नाम से ही पता चल रहा है, इसका नाम है भाई common eligibility test, यानी कि आपके जो भी एग्जाम्स होते थे अभी तक सेंट्रल लेवल पर, वो सारे एग्जाम्स जो हैं अब आपके सिंपल एक एग्ज़ाम होगा, यानी कि पहले प्री होता था, फिर मेंस होता था, अब ये सब हटा करके आपका एक एग्ज़ाम कर दिया गया CET, यानी कि अगर आपके पास CET की वैकेंसी, CET का अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो आपको जो है बेसिकली अब सीधे आपको जो भी आपकी वैकेंसी आएगी, जैसे, जैसे आपका एसएससी में आता है, बैंक में आता है, तो आपको सीधे जो है मेंस के, मेंस के लिए तैयारी करनी होगी अगर आपके पास CET आपने क्वालिफाई कर रखा है। तो यहाँ पर आप लोग पहले इस, इसके फीचर्स के बारे में जान लीजिए, कौन-कौन से एग्जाम के लिए बेसिकली लागू होगा और किस किस एग्जाम के लिए यहाँ पर ये होने वाला है। तो यहाँ पर बेसिकली कब कब होगा ये भी जान लीजिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं पहला फीचर ये है कि the common eligibility test, यानी कि जो CET है वो आपका दो बार, पूरे हर साल दो बार जो है ये आपका कंडक्ट करवाया जाएगा। इसके अलावा there will be different CET for graduate level, twelfth level and tenth level, यानी कि अगर आप ग्रेजुएशन लेवल पर हैं तो ग्रेजुएशन लेवल के लिए आपका अलग एग्जाम होगा, ट्वेल्थ लेवल के लिए आपका अलग एग्जाम होगा, टेंथ लेवल के लिए आपका अलग एग्जाम होगा। यानी कि आपको हर एग्जाम, अगर आपने ग्रेजुएशन लेवल पर कोई वैकेंसी आपको चाहिए तो आपको उसके लिए अलग एग्जाम देना पड़ेगा, ट्वेल्थ लेवल के लिए अलग एग्जाम और टेंथ लेवल के लिए आपका जो है अलग एग्जाम होगा। इसके अलावा यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक चीज़ दिया गया है कि the C T will be conduct in twelve major Indian language, यानी कि बारह लैंग्वेज में आपकी ये जो है, अ, होगी, कंडक्ट कराई जाएगी। और जब मेजर लैंग्वेज जो यहाँ पर है बेसिकली देख सकते हैं इंग्लिश और हिंदी है, जो आपके सेंट्रल लेवल पे जो गवर्नमेंट जॉब्स है वो held only in English and Hindi. अब जो है आपका बारह लैंग्वेज में आने वाला है। और साथ ही साथ यहाँ पर देख सकते हैं कि the begin with C E T, Will cover recruitment made by the three agencies, यानी कि एसएससी अभी इसको स्टार्ट किया जा रहा है। यहाँ पर साफ-साफ लिखा गया है कि अभी जो CET की स्टार्टिंग की जा रही है वो तीन, अ, जो आपकी एग्जामिनेशन होती थी उनके साथ स्टार्ट किया जा रहा है। एक आपका एसएससी, एक आपका आरआरबी यानी कि रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड, और एक आपका आईबीपीएस यानी कि जो बैंक के पीओ के एग्जाम्स होते थे उनके। अभी ये तीन वैकेंसीज़ के लिए ये बेसिकली CET जो है, अ, अभी लागू किया गया है। और this will expand in phased manner, यानी कि अभी और भी बहुत सारे एग्जाम्स के लिए जो है इसको एक्सपेंड किया जाएगा। जैसे जैसे कोई अपडेट आएगा मैं आपको अपने चैनल के माध्यम से अपडेट देता रहूँगा, उसकी टेंशन मत लीजिए। इसके अलावा यहाँ पर आपका एक और दिया गया कि CET will be held in 1000 centre across India in to bid remove the country prevalent urban bias. तो यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 1000 सेंटर जो है बेसिकली पूरे इंडिया में यहाँ पर इसके किए जाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पर सभी डिस्ट्रिक्ट में आपके इसके सेंटर देखने मिलेंगे। और there will be a special thrust on creating aviation infrastructure in 117 S regional districts, यानी कि जितने भी आपके डिस्ट्रिक्ट हैं यहाँ पर आपको ये चीज़ें देखने को मिलेंगी। अब बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात है, इसके बारे में बात करते हैं कि there shall be no restriction on the number of attempt, यानी कि आप चाहे जितना एग्जाम दे सकते हैं, यानी कि कोई अटैम्प्ट्स की कोई यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप जितना चाहे उतना एग्जाम दे सकते हैं। और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ यह भी है कि इसकी वैलिडिटी जो है, आप एक बार एग्जामिनेशन क्वालिफाई कर लेते हैं तो 3 साल इसकी वैलिडिटी होने वाली है। आप ये समझ के चलिए ना कि जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, जैसे मान लीजिए एसएससी, मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल देकर के बताता हूँ। जैसे एसएससी 10+2 लेवल पर आपका एक वैकेंसी आता था एलडीसी का। एलडीसी की वैकेंसी हर साल आप सभी को पता है सितंबर में आती है। तो एलडीसी की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसमें क्या होता था, पहले आप लोग प्री देते थे, उसके बाद आप लोग क्या करते थे, मेंस देते थे और प्री प्लस मेंस देते थे। तो यहाँ पर क्या होता था, आपको जितनी बार एलडीसी की वैकेंसी आती थी, अगर आपने पहली बार क्वालिफाई नहीं किया तो प्री हमेशा देना पड़ता था। लेकिन अगर आप लोग ट्वेल्थ लेवल का, क्योंकि ये ट्वेल्थ लेवल का है, अगर आपके पास ट्वेल्थ लेवल का CET है, अगर आपने CET क्वालिफाई कर लिया है और 3 साल के अंदर अंदर है, यानी कि उसके आपके पास वो वैलिडिटी है, तो अगर आप उसमें पास हुए हैं तो आपको ये प्री नहीं देना पड़ेगा, यानी कि अब प्री ख़त्म ही कर दिया जा रहा है। जितने प्री एग्जाम्स होते थे वो ख़त्म कर दिए गए हैं। अब सीधे सीधे आपको यहाँ पर जब भी कोई वैकेंसी आएगी, अगर आपके पास CET है तो आपको ये एग्जाम देना पड़ेगा और एग्जाम क्वालिफाई करके आपकी जो, अ, ज्वाइनिंग है आपकी उसके बाद ही तुरंत हो जाएगी। आपको उसके बाद का कोई ज़्यादा प्रोसेस यानी कि प्री प्लस मेंस वाला प्रोसेस यहाँ पर ख़त्म कर दिया गया है। और साथ ही साथ यहाँ पर यह भी है कि P T, अ, CET देने के लिए आपके पास कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप कितनी बार भी चाहे दे सकते हैं। इसके अलावा एज रिलैक्सेशन यहाँ पर एस सी एस टी को और ओ बी सी को जैसे पहले वाले रूल्स के अकॉर्डिंग मिलता था वैसे ही पहले वाले रूल्स के अकॉर्डिंग मिलने वाला है। अब यहाँ पर एडवांटेज देख लेते हैं भाई, स्टूडेंट्स को क्या-क्या एडवांटेज मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, जो मैंने आपको पहले ही बताया कि आपको बार-बार अपीयरिंग, मतलब जो आप प्री एग्जाम देते थे बार-बार उसमें अपीयर करते थे, उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा। साथ ही साथ single examination fee would reduce financial burden that multiple exam impose, यानी कि आपको बार-बार फ़ीस पे करना पड़ता था, यानी कि जो सिंगल एग्जामिनेशन फ़ी है आपको ये मतलब आप ये समझ ही सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर आपको दिया गया है कि हर डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पर इसका सेंटर बना दिया जाएगा, तो इसको आप लोग जो लॉन्ग ट्रैवल करना पड़ता था उससे आपको बेनिफिट मिल जाएगा, आपको बहुत ज़्यादा ट्रैवल नहीं करना पड़ेगा, आपके एक डिस्ट्रिक्ट में ही आपको जो है सेंटर देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर applicants are required to register one on a single registration portal, यानी कि रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपके पास एक सिंगल पोर्टल होगा। आप एक बार रजिस्टर कर दीजिए, आपको बार बार वहाँ पर आपकी डिटेल भरने की जरूरत नहीं है, एक बार रजिस्ट्रेशन कर दीजिए, आपका वहीं पर काम फिनिश हो जाएगा। इसके अलावा no need to worry about clashing of examination date, यानी कि जो पहले एग्जामिनेशन डेट क्लैश करते थे कि एसएससी का आरआरबी का एक ही दिन पड़ गया, तो इससे आपको छुटकारा एक तो मिल जाएगा। तो ये सारे बेनिफिट मिलने वाले हैं भैया स्टूडेंट्स को। इसके अलावा यहाँ पर इंस्टीट्यूट को भी कुछ बेनिफिट मिलेंगे, तो इंस्टीट्यूट के बेनिफिट से आपको इससे ज़्यादा कुछ खास मतलब नहीं है, बट यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जैसे कि आप देख सकते हैं कि पहले क्या होता है, प्री का एग्जामिनेशन होता था, फिर स्क्रीनिंग टेस्ट होता था कैंडिडेट का, इसके लिए उनको बहुत सारे मतलब इंतजाम करने पड़ते थे, अब उनको इस सब चीज़ों से फ़ायदा मिल जाएगा। और इसके अलावा जो एग्जामिनेशन पैटर्न है उसके, उसका एक स्टैंडर्ड बन जाएगा, आपको ये भी फ़ायदा मिलने वाला है। तो बेसिकली यहाँ पर आप लोग जान सकते हैं कि ये CET क्यों हो रहा है। आपको आई होप अब CET के बारे में समझ में आ गया होगा, कब कब होगा ये भी समझ में आ गया। इसके अलावा कौन करवाएगा ये भी आपको यहाँ पर क्लियर हो गया होगा, और ये कौन-कौन से एग्जाम के लिए भी हो रहा है, लागू किया गया है, ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अगर इसके अलावा भी कोई डाउट बचते हैं तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। अदर आने वाले इन फ्यूचर जब जितने भी आपकी वैकेंसीज होंगी जिसके लिए ये लागू किया जाएगा वो मैं आपको अपने चैनल के माध्यम से जो है जानकारी देता रहूँगा। इसके अलावा अगर आपके और भी कोई डाउट है तो आप लोग कॉमेंट करके पूछ सकते हैं। और जितने भी आपको नोटिफिकेशन चाहिए आपके ये मैंने वेबसाइट बताई दी है, यहाँ पर आप लोग जा करके कोई वैकेंसी आती है, मतलब कोई भी प्रेस रिलीज होता है तो आप लोग यहाँ पर जा करके आराम से पढ़ सकते हैं। दोस्तों आज का ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।